अगर आपको आयपसी कोड और एकाउंट नंबर जानना है तो इस वीडियो को शुरू सिले के अन्त्रक देखते रहे हैं मैं जो इस वीडियो में प्रोसेस बता रहा हूँ वही बल आप प्रोसेस करते हैं तो आप अपना आपको नंबर और आपसी कोड दोनों निकाल कर देख तो चल्य वीडियो को शुरू करते हृं आपको बताते किस तर से क्या करना होगा ईधार है फिसक्रहण को एक क्लिक करना होगा जैसे इस पर दूबरा आप्लिक करते हैं तो यहां तो इस बाधिवर पोट्राइब हो चुका है अब आपको क्या करना है यहां पर आप देख सकते हैं उपर तरब एक option दिखा गया है more option जो लिखा वाइए इस पर आपको क्लिक करना होगा जैसे इस पर more option पर आप क्लिक करते हैं तो यहां पर देख सकते हैं इस तरह का आ प्र ब्लिच करते हैं तो एस तरह का इंट्रेस दिखने को मिलेगा आपको अपना यहापको एक in इसलों लिखा हो गाए इस तरह से अपदेट लिखा हुए हूए यहाँ पर इस்तोर लिखाओ अपका इस्टल्प लगा आपको क्लिक करते हैं तो आप घूलाद यहां पर ओपन लिखा होगा देख सकते इस तरह से open होगा यहाँ पर आपको इस तरह से processing होने के बाद आपका जो paytm app है open हो रहा है जैसे paytm app open हो रहा है यहाँ पर आपको अपना number को select करना है number जो select करना है आपको अपना जो भी bank के साथ link है वही number आपको यहाँ पर select करना होगा टो चलिए मैंनंबर जो मेरा बैंक साथ Link है उसे सलेक्ष कर लेता हूं उसके बाद दुबार एक लोकेशन 50 माद देना है और यहां पर चलिक कर देना है उसके अगर नहीं होता है तो आपको फिल कर ले के आपको प्रोसेस कंप्रीट कर लेना है तो देख सेकते हैं यहां पर जैसे सब कुछ कंप्रीट हो चुका है अब आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा यहां पर मैंने पहले इससे पहले मैंने लोगिन कर चुके है अगर आपने लोगिन नहीं किये हैं तो आपको इस तरह का इंटरफेस थोड़ा सा चेंज देखने को मिलेगा तो जो मैं प्रोसेस दिखा रहा हूं वही प्रोसेस आपको करना है बस आपको कुछ नहीं करना है बस आपका जो प्रोसेस से स्रेम करना है आपका काम हो जाएगा यहां पर आपको क्या करना है अवर तरफ आपको जो यहां प्रोसेसंग होने के बा uncondODate मैं इशना है यहां पर आपको प्रोसेस होगा अशनका nurse दूब से करना एड़ा ओपसेंट पर क्लिक करना है एड़ इककाउंट जैसे ह सब्सक्राम प्र प्लिक करते हैं तो ही तरह से प्रोसेसिन होगा इसके बाद को क्या करना है यहाँ पर देखते लिखाया रहा हूं अपको इन्टर कर लिए तोних तो यहां पर मैं example के लिए यही बला मेरा bank है तो इस bank को में select कर लेता हूँ इस bank को मुझे add करना है इसका account number निकानना है और तो आपको क्या करना इस bank पर click करते हैं और जैसे processing होता है processing जैसे compute होगा तो आपका जो यह bank है वो आपका account इस ATM में add हो जाएगा देख सकते हैं और processing होने के बाद देख सकते हैं आपका नीचे तरफ आपका bank account हो लिंक हो जाएगा आपका bank जैसे दोनों आपको देखने को मिल जाएगा और आपको इहाँ पर इसके साथ आपका ब्रांच भी देखने को मिल सकता है और bank का type क्या है saving account है या current account वो भी यहाँ पर देख सकते हैं तो इसी तरब से आप अपना bank account number निकाल सकते हैं फ्रेंड से यह जो मैं process आपको दिखा रहा हूँ पेटियम का पेटियम का जो बर्जन है कौन सा बर्जन का है यहाँ पर ओभी में यहाँ पर दिखा देख सकते हैं पेटियम का जो बर्जन है यहाँ पर निचे तरब आप अपना जो प्रोफाइल को किलिक करने के बाद आपको प्रोफाइल पर ओभी दिखा देता हूँ प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा तो नीचे तरह पाना है नीचे आने के बाद यहां पर देख सकते हैं तो अगर आपका प्रेटियम यही वहला वर्जन होगा तो आप अपना इकाउंट नंबर और IFC को सारा जो मैं आप दिखाया हूँ वह आप निकाल सकते अगर आपका यह वर्जन नहीं होगा तो आप अपना account number नहीं निकाल सकते है तो इसी तरह से आप अपना bank account number निकाल सकते अगर आपको ये जो ATM का जो निया वर्जन है ये बड़ा वर्जन है अगर आपको download करना है तो किस तरह से download कर सकते हैं उसका भी वीडियो में बना चुका हूँ वो वाला भी वीडियो आप देख सकते है थेंक्यू प्रेंट वीडियो को अंतर देखने के लिए साथ इसाथ में आपको एक request करूँगा कि आप अगर ये जो अपना account number निकाल चुके है तो आप एक रुपिया send किसी को भी कर दिजिए हो सकता है कि मुझे भी इसे एक रुपिया send कर सकते है अगर आपको करना है तो कर सकते है थेंक्यू प्रेंट वीडियो को अंतर देखने के लिए